ॐ नमः। सिद्धेभ्यः। जय मंगल भूदाड़म विमलाणम नाणदंसण मयाड़म तैलोयसे हराड़म नमो सयासव सिद्धाड़म नमो अरंताणम नमो सिद्धाणम नमो आईरियाणम नमो उवजायाणम नमो लोये सब साउणम। अनंत अनंत परम सिद्ध भगवंतों की, देवादि देव कजराट श्री आदिनाथ भगवान की, आचार्य भगवान गुरुवर विशुद्ध सागर जी मुनिराज की पंच कल्याणक प्रतिष्ठा महामहोत्सव की।
श्रुतसंवेगी मुनि श्री आदित्य सागर जी महाराज की मुनि संघ की नमोस्तु शासन।
भव्य बंधु, अंतिम तीर्थेश भगवान महावीर स्वामी के इस पावन और पुनीत शासन में हम सभी विराजते हैं। तीर्थंकर जिनेंद्र की पीयूष देशनाई मनुष्यों, हम सभी जीवों के कल्याण का साधन है। सुबह अपन ने आत्मिक विकास के लिए तत्वों का निर्णय किया था कि अगर तन को शुद्ध करना हो तो स्नान करना चाहिए और मन को शुद्ध करना हो तो ध्यान करना चाहिए। दो बातें और कि अगर धन को शुद्ध करना हो तो दान करना चाहिए और जीवन को शुद्ध करना हो तो संयम धारण करना चाहिए। व्यक्ति जोश में होश खो बैठता है, जीव जोश में होश खो बैठता है और जहां होश खो बैठता है वहां सब कुछ खो बैठता है।
अपने जीवन का विकास हमें कैसे करना है, ये अपन को निर्णय करना है, किसी और को नहीं। क्योंकि विकास हमारा हमसे है, खुद से है। महायज्ञ नायक जी, विकास हमारा हमसे है, खुद से है, दूसरे से नहीं है। तो हमें अपने जीवन के क्रमिक विकास का स्वयं विचार करना चाहिए। तन स्वस्थ रहेगा तो मन स्वस्थ रहेगा, अगर तन निरोगी रहेगा तो मन भी निरोगी रहेगा। शरीर में अगर कोई रोग हो जाए, किंचित मात्र भी रोग हो जाए तो बड़ी मन में आकुलता व्याकुलता रहती है। ये आकुलता व्याकुलता क्यों रहती है? शरीर स्वस्थ नहीं है। और अगर मन अगर स्वस्थ हो जाए फिर किसी स्वस्थता का विचार नहीं आता। अगर आप चाहते हो कि मन स्वस्थ रहे तो तन को भी स्वस्थ रखना। शरीरम आद्यम खलु धर्म साधनम, धर्म के साधनों में सबसे प्रथम साधन आपका शरीर है। मां आप लोग सुन रहे ना? बहुत व्रत करना, उपवास करना कोई मना नहीं है, अपनी शक्ति से अधिक मत करना। जहां आपने शक्ति से अधिक और मौसम के प्रतिकूल साधना की, फिर पाड़ना हॉस्पिटल में होती है बॉटल के साथ। ऐसा काम नहीं करना। आगम में भिन्न भिन्न रोगों के लिए भिन्न भिन्न प्रकार के ध्यान की व्यवस्था बताई है। अरहम का योग, अरहम का ध्यान, ह्रीम बीजाक्षर का ध्यान। जिसको अपनी बुद्धि की वृद्धि करना हो उसको ह्रीम बीजाक्षर का ध्यान करना चाहिए। जिसको हृदय संबंधी रोग हो उसको अरहम का ध्यान करना चाहिए। और आगम की विधा है कि अगर किसी के शरीर में रोग हो, उसी जगह जहां रोग हैं वहां क्लीम बीजाक्षर का ध्यान करना चाहिए। क्लीम बीजाक्षर का, जैसे माना कि कोई बहुत बड़ा पर्वत है, डॉक्टर साहब सौधर्मेंद्र जी, कोई बहुत बड़ा पर्वत है, उस पर्वत को फोड़ना है, तोड़ना है, चूर चूर करना है, कैसे करोगे? हथौड़ी से हो जाएगा, घन से हो जाएगा, मशीनों से भी नहीं हो पाएगा। फिर आप क्या प्रयोग करते हो? क्या प्रयोग करते हो? डायनामाइट। उस पर्वत में अलग अलग जगह बम लगाए जाते हैं और दूर से खड़े होके बटन दबाते हैं, पर्वत के पर वह ढेर हो जाता है। ऐसे ही जहाँ जिस हिस्से में शरीर के रोग हों, उस हिस्से में क्लीम बीजाक्षर का ध्यान करना चाहिए। सर में दर्द हो तो ध्यान की मुद्रा में बैठ करके क्लीम क्लीम बीजाक्षर का वहाँ ध्यान करना चाहिए। और ऐसा करने से उस उस उन रोगों का शमन होता है। क्यों? क्योंकि आंतरिक क्रिया, आंतरिक रासायनिक क्रिया चलती है, जिसको आप कहते हैं ना केमिकल रिएक्शन। कोई साइंस का स्टूडेंट है? कोमल जी साइंस के स्टूडेंट है कोई यहाँ पर? जो विज्ञान विज्ञान जानते हैं उनसे पूछना है कि एक दवाई छोटी सी सफेद रंग की मुख से खाई, पेट में गई और सिर दर्द ठीक हो गया, ऐसा कैसे? ऐसा होता कि नहीं? ऐसा कैसे होता है डॉक्टर साहब? ऐसा कैसे होता है कि डॉक्टर को हाथ दिखाते ही आधा मरीज तो वहीं ठीक होता है, अगर डॉक्टर समझदार है तो, नहीं तो दशक साल आयु वहीं कम हो जाएगी। एक डॉक्टर एक जगह भैया क्या काम करता था अखिलेश, जो मरीज आए उससे एक ही शब्द कहता था, बिल्कुल सही टाइम पे आए हो, दो मिनट और लेट आते डाटा समाप्त हो जाता। कुछ लड़कों ने मिलकर के वहाँ पर एक प्लानिंग करी कि आज अपन चलते हैं। तो एक गाड़ी में एक बालक को लिटा गए, वो बोले डॉक्टर साहब बहुत सीरियस है, चक्कर आ गए, समझ में नहीं आया क्या हुआ है। वो लड़का तो बेहोश होने का नाटक कर रहा था और लिटा दिया उसको। डॉक्टर कहता बस तुम लोग सही टाइम पे आए हो, दो मिनट और लेट होते तो वो लड़का उठ के बैठ गया। वो जो बालक था वो उठ के बैठ गया। हाँ तो क्या होता? ऐसे डॉक्टर के पास मत जाना, हाँ, ऐसे डॉक्टर के पास जाना जो समाधान दे, जो क्या करे, <clears throat> समाधान दे, समस्या ना बढ़ा दे। उस डॉक्टर के पास जाकर के पूछना कि दवाई तो मुख से खाते हैं, जाती पेट में, सरदर्द कैसे ठीक होता है? क्या होता है डॉक्टर साहब? एक रासायनिक क्रिया होती है जिसको आपकी भाषा में कहते हैं केमिकल रिएक्शन। दवाई खाने से एक रिएक्शन हुआ और उस शरीर के जिस हिस्से में तकलीफ थी वहीं दवाई जाती है। सही है डॉक्टर साहब? ये कौन पहुंचाता है?
ये दवाई की डिलीवरी करने कौन जाता है? स्वयं शरीर। बस यही बात समझना है। अगर आपको कहीं शारीरिक पीड़ा है, आप ध्यान करेंगे, एक रासायनिक क्रिया होगी और वो रासायनिक क्रिया ऐसी होगी, रोग क्षण मात्र में शांति को प्राप्त होंगे। अरे जब ध्यान से आठों कर्मों का शमन हो जाता है तो छोटे मोटे रोग ठीक होना कोई क्या बड़ी बात है। लेकिन श्रद्धा होगी तो, आपके अंदर में श्रद्धा होगी तो, वरना दवाई खाने पर भी ठीक नहीं हो पाओगे। इसलिए ध्यान करने से शरीर और मन दोनों की शुद्धि हो सकती है। आगे चलते हैं। आगे कह रहे हैं, धन को कैसे शुद्ध करते हैं? धन की शुद्धि का उपाय दान है और जीवन को शुद्ध करने का उपाय संयम है। जितना आप अपने जीवन में संयम धारण करके रखेंगे, व्रतों को धारण करके रखेंगे, उतना जीवन पवित्र होता जाएगा। और जितने अंश में व्रतों का अभाव होगा, उतने अंशों में रोगों का, दुखों का सद्भाव होगा। आपका जीवन किसके हाथ में? आपके की पड़ोसी के? हाँ, आवाज नहीं आ रही। पड़ोसी के हाथ में है। किसके हाथ में है? आपका जीवन आपके हाथ में नहीं नहीं, आपका जीवन पड़ोसी के हाथ में है। क्योंकि जो जैसा पड़ोसी करता है वैसे ही तो आप करते हो। अगर पड़ोसी के यहाँ नई कार आ जाए तो, पड़ोसी के यहाँ अगर नहीं नई वाली कार आ जाए तो क्या करते हो? आप भी अपनी कार बदलने का विचार करते हो। पड़ोसी का जैसा इंटीरियर एक्सटीरियर है घर का, उससे अच्छा अपना होना, उसके यहाँ छत में गार्डन है, अपने पूरे घर में गार्डन होना, ऐसा नहीं करते? ऐसा ही करते हो। आप अपना जीवन पड़ोसी के अनुसार जीते हो। ना मानो तो एक आपको प्रैक्टिकल दिखाता हूं मैं। अंजुल भैया सुबह सुबह उठे तो हनी कहता, आप कितने गुरु भक्त हो, 24 घंटे गुरुदेव की सेवा करते हो, आपसे अच्छा इंसान तो कोई है ही नहीं। तो अंजुल भैया फूल के कुप्पा हो गए, मैं बहुत अच्छा आदमी हूं, मैं बहुत अच्छा आदमी हूं। अगले दिन ये शुभम उठा, कहता है न काम के ना धाम के, दुश्मन अनाज के, कोई काम नहीं है तो यहां पड़े हुए हो। अब अंजुल भैया का चेहरा उदास। मतलब उस व्यक्ति के कहने से आप अपने जीवन का निर्णय करोगे, ऐसा कर मत लेना।
ऐसा कभी कर मत लेना, अपने जीवन का निर्णय अपने संयम से करना, अपने जीवन का निर्णय अपने योगों से करना कि मेरा योग कैसा है, मेरे संयम कैसे हैं, वैसा मेरा जीवन है। आप लोगों में से किसी ने भक्तांबर के व्रत किए क्या? नमोकार के, भक्तांबर के अथवा कोई भी रोहिणी, चौसठ रिद्धि व्रत उपवास किए? नहीं किए? कितने लोगों ने किए? बहुत सारे लोगों ने किए। क्यों किए हैं? कोमल जी आपने भी किए हैं। क्यों किए हैं बताओ ना, क्यों किए? सब कर रहे थे तो अपन ने भी कर लिया। ऐसे ही आत्म कल्याण के लिए किया होता तो आज भी कर रहे होते। जो व्यक्ति, अरे जब जहाँ फायदा मिलता है तो वहाँ वापस इन्वेस्टमेंट करते कि नहीं करते? आत्म कल्याण का भाव उतनी समय का था, उसके बाद नहीं था। छोटे मोटे व्रत तो कर ही सकते थे, एक आसन से कर लेते, नहीं बात है, दो आसन से कर लेते, कुछ तो संयम रख के कर लेते। जीवन में संयम है तो जीवन जीवन है, वरना जीवन जीवन नहीं है। परमात्मा बनना है, भगवान बनना है तो पहले इंसान बनना तो सीखना पड़ेगा। और इंसान बनने के लिए सबसे पहले कुलाचार, और जिसको आप पूर्णता भूल चुके हो, रात्रि भोजन ना करना, पानी छान के पीना, गणंत वस्तुओं का त्याग करना, बाजार में नहीं खाना, ये जैनों का कुलाचार था। नित्य पूजन करना, अभिषेक करना, गुरुजन आए तो चौका लगा करके आहार कराना, ये कुलाचार था। अब पूछना पड़ता है भैया वेज और नॉन वेज कौन सी होटल जाते हो? नॉन वेज वाली होटल तो नहीं जाते हनी? हाँ बेटा, पूछना पड़ता है कि भैया फास्ट फूड खाते कि नहीं। मां कुलाचार की मर्यादा ही समाप्त हो चुकी है। विचार करना, कुलाचार की मर्यादा ही समाप्त हो गई है। अब आपको क्या आचरण, क्या संयम बताएँगे? अगर कोई आलू प्याज का त्याग कर दे, रात्रि भोजन का त्याग कर दे, तो पीछे से उसकी माँ खींच बोलती भैया भैया बाहर पढ़ने जाएगा तो क्या करेगा?
पार्टी में जाएगा तो क्या करेगा? अरे पार्टी में जाएगा तो जैन बन के जाएगा। खुलाचार की मर्यादा समाप्त हो गई। अब संयम की बात क्या कहें? संयम पर दृष्टि रखो, संयम पर दृष्टि रखो। जितने अंश में जीवन में संयम है उतना ही जीवन आपका सार्थक है। अभी कोरोना आया था तो उसने पूरे विश्व को बता दिया कि शाकाहारी रहोगे तो सुरक्षित रहोगे। लेकिन देखो मनुष्य कैसा प्राणी है, कैसा प्राणी है मनुष्य, वापस उसी में लग गया। जो नॉन वेज देखना पसंद नहीं करते थे, जिन्होंने छोड़ दिया था, अब वापस उन्होंने फिर वही मांस का भक्षण चालू कर दिया। विचार तो करो, आप लोग तो नहीं खाते ना मांस वगैरह? माँ आप लोग तो नहीं खाते ना आ, ये मांस आदि पदार्थ, डायरेक्ट इनडायरेक्ट? कितने लोग हैं जो नहीं लेते डायरेक्ट इनडायरेक्ट? सोच के बोलना, सोच के हाथ ऊपर करना। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, एक दो तीन चार पांच। भैया सोच लो अच्छे से, जो पीछे वाले सब लोग हाथ उठा रहे हैं, जिन जिन ने हाथ उठाया है इसका मतलब बाजार का नमक नहीं खाते हैं। डॉक्टर साहब बाजार का नमक खाते हो? खाते हो? नहीं खाते? बस फिर आपका त्याग नहीं है। वो आप देखो नमक बनता कैसे है, मछलियां, घड़ियाल, कितने जीव पानी पीने जाते उस पानी को पीते पीते मर जाते जहां नमक बनता है। आपके पास, सबके पास फोन है, ढूंढ लेना, खोज लेना। अब आप नमक खा रहे हो कि क्या खा रहे हो, विचार करना। कुछ दिन बाद आएगा कि शाकाहारी जैन, मांसाहारी जैन, ये दिन भी देखना पड़ेंगे डॉक्टर साहब। अब उठाओ हाथ, कितने लोग बाजार का नमक नहीं खाते हैं? अब हाथ नीचे हो गए भैया, पहले ज्यादा हाथ ऊपर थे, अब डॉक्टर साहब भैया भगवान के पिता बने हैं आप, नाभि राय जी, अब आप बाजार का तो नहीं खा पाओगे। खाते हैं क्या? बहुत बिरले लोग बचे हैं जो शाक शाकाहारी हैं। बोलो हनी, डायरेक्ट इनडायरेक्ट चल रहा कि नहीं? कैडबरी खा रहे हो, पैकेट वाला खाना खा रहे हो, उसमें क्या है?
जीवन को अगर बचा के रखना है, जीवन को अगर शुद्ध करना है तो संयम धारण करा। फिर संयम को धारण करना पड़ेगा। जितने अंश में कर सकते हो उतने अंश में तो करें। महीने में चार दिन, दस दिन, बीस दिन, जितने अंश में कर सकते हैं धारण उतने अंश में तो करें। सोचो, एक समय वो था कि जैनों ने जो बोल दिया वो प्रमाणित हो जाता था। पहले पूछते थे, भैया लड़का चाय पीता है? बोले हाँ। बोले अब अपनी बेटी की शादी वहाँ नहीं करना। शांतिलाल जी बोले, बेटा अगर बाज़ार में होटल में खाता है, नहीं भी हमको अपने बच्चों को नहीं देना वहाँ पर। और अब पूछते हैं, बाज़ार जाता कि नहीं? होटल नहीं जाता, रात को नहीं खाता, हम अपनी बच्ची कैसे देते हैं? वो वहाँ सरवाइव कैसे करेगी? देखो, शब्द सुनो, शब्द पीयूष। अपन बहुत पुण्यशाली जीव हैं। अपन लोग बहुत पुण्यशाली जीव हैं जो अपन को जिन शासन की शरण और जीवन में संयम मिला है। सामान्य बात नहीं है। अभी लोगों के पास भोजन की शुद्धि नहीं है, अभी मन और तन की शुद्धि की क्या बात करेंगे? महायज्ञ नायक जी, संयम को प्रारंभ करना जीवन में। इंद्री संयम और प्राणी संयम। छह निकाय के जीवों की रक्षा करना प्राणी संयम, पाँच इंद्रिय और मन के विषय में विरक्त रहना ये इंद्रिय संयम। इनकी ओर भी तो दृष्टि ले जाओ। क्या लग रहा है आपको भगवान आदिनाथ ऐसे ही बन गए? वो तो आपको पाँच दिन के नाटक में लगता है कि भगवान बनना बहुत सरल है। अभी गर्मी के मौसम में मालूम चल रहा है कि बिना पानी के रहना कितना कठिन, तो फिर भगवान बनना कितना कठिन है। सुबह से कितनी बार पानी पी लिया भाई? अजित भाई, चार बार पानी पी लिया। शांतिलाल जी सुबह से कितनी बार पानी पी लिया? पाँच बार। विचार करना भैया, अमेरिका के मौसम में और भारत के मौसम में कितना अंतर है। भैया आपने भी तो पाँच दस बार पी लिया होगा पानी। अब विचार करना, इंद्रियों का संयम करना कितना कठिन है। भगवान आदिनाथ बनने के पहले जब उन्होंने तीर्थंकर प्रकृति का बंद किया होगा तो कितना कठिन था। उदय तो बहुत अच्छा लगता है, बंद कितना कठिन किया हो।
आज आप कोई संपत्ति लो, आज आप यहाँ भगवान की स्थापना कर रहे हो, मूल नायक भगवान की, आपके परिवार से ना भी। आने वाली पीढ़ी में दस साल, बीस साल, पचास साल, सौ साल बाद आपके वंशज कहेंगे कि अभिनंदन नाथ भगवान की मूल नायक भगवान हमारे वंश में से रखी गई है। उनको क्या पता, उनको तो उदय दिख रहा है, कितनी मेहनत से संपत्ति जोड़ के रखी गई है। उदय तो हर किसी को अच्छा लगता है, भगवान ऋषभ देव आज गर्भ कल्याण गर्भ में आएँगे। आपको तो लग रहा है गर्भ कल्याण भगवान के रत्नों की वृष्टि, छप्पन कुमारियाँ, अष्ट कुमारियाँ, सौधर्म इंद्र कुबेर जैसे देव उनके आँगन में घूम रहे हैं। एक मिनट के लिए विचार करना, भगवान ने कैसे प्रकृति का, तीर्थंकर प्रकृति का बंद कैसे किया था संयम से। कभी एक बार उस ओर भी तो दृष्टि लेके जाओ। अगर गुरुओं के पास रह करके और गुरुओं के गुरुओं के सानिध्य पाकर के अगर जीवन में संयम नहीं आया है तो आपका जीवन जीवन नहीं है। इसलिए इस पंच कल्याणक में अपने जीवन में कोई ना कोई एक अपनी बुरी आदत छोड़ देना, एक संयम, एक नियम, एक व्रत ज़रूर लेके चले आना, जो आपके मन की इच्छा हो। बिना व्रत के रहना मत। एक सुई गिर गई, इस पांडाल में एक सुई गिर गई, बिना धागे के बिलना बड़ा कठिन है, और अगर धागे के साथ गिरी तो मिल जाएगी। ये व्रत संयम धागे की तरह है, ये पर्याय सुई की तरह है, ये जीव द्रव्य सुई की तरह अगर संसार में फिर भटक गया, अगर व्रत रहा, संयम रहा तो बच जाएगा, वरना गया, वरना गया। अप्रमेय सागर जी, सहज सागर जी, अपन लोग बहुत पुण्यात्मा जीव हैं, अपन बहुत पुण्यात्मा कि अपन इतना बड़ा संसार का झंझट छोड़ के आए, लेकिन सरल भी नहीं है, कठिन है। भैया शांतिलाल जी, आप ऐसे ऐसे हाथ कर रहे थे कि पाँच बार तो पी लिया है। इतनी गर्मी में दिगंबर मुनिराज की एक आसन की चर्या अखंड चलती है। गर्मी का बिहार, और आपको तो लगता है कि निरंतराय हो गए। महाराज जी आहार कैसे हुए? निरंतराय, हाँ बढ़िया। कभी आप खड़े हो गर्मी में, आदमी बेचारा ऊपर से नीचे तक पूरा चूरा है पसीने में, उसको देख के लगता है ये भगवान और बिल्कुल सब घेर लें आपको एकदम चारों तरफ़ से, जैसे इंडिया पाकिस्तान का युद्ध होने वाला हो, उसको घेर ले, कहीं धोखे से हवा ना लग जाए। धोखे से हवा लग गई आप सागर जी तो पुण्य मिल जाएगा। ऐसा घेर के सब खड़े हैं, उसके बाद आप शांति से आहार लो, इससे बड़ा क्या संयम है। कोई हमसे बता रहा था कि शिखर जी गए थे हम आचार्य भगवान को आहार देने, तीन दिन बाद नंबर आया था, बोले महाराज जी। कितने दिन बाद? अब मैं तो ये सोच रहा हूं तीन दिन बाद उसका नंबर आया तो जो तीन दिन तक जो अंदर आहार कर रहे थे उनका क्या हो रहा होगा। तो अभी पथरिया में मिले तो मैंने पूछा आचार्य जी आप कैसे आहार करते थे? बोले मैं कमरे का कोना देख के खड़ा होता था, कोने से थोड़ा आगे, क्योंकि साधु टिक तो सकते ही नहीं है, तो कोना से थोड़ा देख के खड़ा होता था कि अगर पूरी पब्लिक गिरी तो अपन नीचे नहीं गिरेंगे भी, अपन बैठ जाएंगे। ऐसे किनारे का फेस करके खड़े होते थे आचार्य श्री। लेकिन देखो संयम कितना है, और उस संयम का ही प्रभाव है कि साधना को इतने वर्ष हो गए हैं, फिर भी सबकी श्रद्धा वैसी ही निरंतर अखंड चल रही। कठिन है जीवन में संयम धारण करना, कितना कठिन है। भगवान ऋषभ देव गर्भ कल्याणक में ही प्रेरणा दे रहे हैं कि उन्होंने जो पूर्व में संयम धारण किया था उसका फल ये मिला है। मां अपने बच्चों को गर्भ से ही संस्कार देना प्रारंभ करो, अपने बच्चों को गर्भ से ही संस्कार देना प्रारंभ करो और जन्म के बाद भी संस्कार देना प्रारंभ करो। उनको एक बात जरूर बोलना, बेटा तुम पैसा भी कमा सकते हो और कर्म की निर्जरा करने के लिए मुनि भी बन सकते हो। ये प्रेरणा आप देते ही नहीं हो, प्रेरणा देते ही नहीं हो। भैया क्या नाम आपका? हाँ चिन्मय। भैया चिन्मय भैया, आपकी मां ने कभी कहा कि तुम मुनि बन सकते हो? बोलो बोलो, हाँ कि ना? कब कहा? जब हम्म धोती खुल गई थी महाराज सामने। अच्छा तो बढ़िया सीन था फिर फिर क्यों फिर पहनी क्यों, खोले रहने देते? नहीं, आपकी मां ने कभी बैठा के समझाया कि बेटा तू मुनि भी बन सकता है अलग से? संस्कार नहीं उन्होंने बात कही कि तू मुनि बन सकता है। ये कभी पाठ पढ़ाया माँ ने? हर कोई यही प्रेरणा देता है, इंजीनियर बनो, पैसा कमाओ, अच्छी लड़की देख के शादी कर लो और नगर के बाहर एक फार्म हाउस बना लो।
हाँ? इंजीनियर हैं। कोमल जी, आपके पिताजी ने कभी प्रेरणा दी क्या मुनि बनने की? आज के माता पिता देते ही नहीं है संयम रखने की प्रेरणा, क्यों? फिर बेटा बोलेगा, आप कैसे रहते हो? संतान बोलेगी, आप भी तो वैसे रहो, तब तो हम रह पाएँगे। जीवन में संस्कार आपको अपने स्वयं प्रारंभ करना है, तब संतान को मिल पाएँगे, बच्चे आपके आप से सीखेंगे। इसलिए जीवन में संयम। अखिलेश भाई, अपने बच्चों को फ़ोन मत पकड़ा देना। भोजन नहीं करे तो निकल लो लो, कोई बात नहीं, रो नहीं, तुम फ़ोन ले लो, हमारे प्राण मत खाओ, खाना खाओ। क्या संस्कार मिलेंगे? एक दिन रोएगा, दो दिन रोएगा, एक दिन नहीं खाएगा, दो दिन नहीं खाएगा, फिर तीसरे दिन अपने आप खाएगा। उनको पता है कि थोड़ा सा रो लो, ये पिघल जाएँगे, अपना काम हो जाएगा। बच्चों में संस्कार देना आपका कर्तव्य है। इसलिए अपने इस जीवन में संयम को धारण करो। जितने अंश में कर सकते हो उतने अंश में करो। अच्छा, आप एक बात पूछता हूँ, आप लोग हर दिन दही खाते क्या? बारह महीने, चिन्मय भाई, बारह महीने दही खाते हो, आज दही खाओगे? हाँ, नहीं खाओगे? आज का त्याग कर सकते हो दही का कि आज शाम को दही नहीं खाऊँगा? पक्का? नौ बार नमोकार पढ़ लो। देखो, कल सुबह तक का इन्होंने दही का त्याग किया है, बारह घंटे से अधिक एक रस का त्याग हो गया कि नहीं? संयम, जीवन में संयम आ गया। और भैया इन्होंने त्याग किया है, इसका मतलब या तो इनको देव आयु का बंध हुआ है या भी कोई आयु का बंध नहीं हुआ है, क्योंकि जो अशुभ आयु का बंधक है वो त्याग नहीं कर सकता है, वो त्याग नहीं कर पाएगा। इसलिए टटोलो अपने जीवन में, जीवन को योगों से जोड़ो। जितनी वृद्ध माताएँ ना, माँ अब परिवार का राग छोड़ो, अपने आप को संयम से जोड़ो। इनके साथ रहोगे तो ये संसार में ही रोक के रखेंगे। और ये राग का गड्ढा इतना बड़ा है कभी पूरा नहीं होता। ये राग का गड्ढा इतना बड़ा है कभी पूरा नहीं होता। ओ सौधर्मेंद्र जी, अब यहाँ से जब आयु पूर्ण करके स्वर्ग जाओगे सौधर्मेंद्र के पास, तो क्या संयम लेके जाओगे? वो क्या बोलेगा, क्या संयम लेकर के आए हो? इसलिए संयम धारण करना, योगों से जीवन को जोड़ के रखना। अगर योगों से जीवन को जोड़ के रखा है, मुझे नहीं लगता कि कभी कोई बीमारी होगी।
मुझे नहीं लगता कभी कोई बीमारी होगी। अच्छा आप लोग बताओ कि पहले के लोग ज़्यादा घी खाते थे कि अभी के लोग? हाँ? पहले के लोग अटैक से ज़्यादा मरते थे कि अभी के लोग? अब बताओ क्यों? पहले के लोग और अब के लोग निकम्मे हो गए। माँ कह रही है, पहले के लोग मेहनत करते थे। माँ इसमें गलती आपकी भी है। बताऊँ? अच्छा घी बनाया आप लोगों ने? घी कैसे बनाते हो? अपने घर में घी बनाते हो आज भी कि डिब्बे वाला आ रहा है? हैं? दो प्रकार से घी बनता है। एक घी बनता है मक्खन से, एक घी बनता है मलाई से। कौन सा बनता है आपके यहाँ? हाँ? मलाई वाला कितने लोगों के यहाँ बनता है? तो आप ध्यान रखना, मलाई वाला जल्दी बनता है कि मक्खन वाले में जल्दी बनता है? मेहनत ज़्यादा किसमें है? देखो, जो घी बनाती हैं ये लोग ना, ये बाद में शुरू में कम मेहनत करती हैं तो आपको मेहनत ज़्यादा करना पड़ती है। जितने मलाई वाले घी सब चोक करेंगे, जितने वो रई मक्खन से मटा भांज के, दही भांज के निकाला गया है, उसमें शुरू में मेहनत होती, बाद में मेहनत नहीं होती। और पहले के लोग मेहनत करते थे, अब तो अगर यहाँ से मंदिर भी जाना हो तो गाड़ी चाहिए। दो कदम पैदल फुल्की खाने भी जाना हो तो गाड़ी चाहिए। चिन्मय भाई सही है? थोड़ा कुछ हो गया तो गाड़ी चाहिए। आपको देखना है पंडाल के पीछे सौधर्मेंद्र कहाँ है? फ़ोन लगा लो भैया, कौन जाए बुलाने? कहाँ हो? आ जाओ। अरे बोले पीछे ही बैठे अच्छा ठीक ठीक। आप काम ही नहीं करना चाहते। सुस्ती तो आएगी आएगी। जीवन आपका कहीं ना कहीं फ्रीज तो हो गई। अगर संयम होगा तो ऐसा नहीं होगा। माँ सुन रहे हैं आप लोग? अगर आप चाहते हो कि आने वाले, आने वाला आने वाला आपका जीवन और आपकी पीढ़ी स्वस्थ रहे, संयम को धारण करके रखना। क्योंकि संयम गया तो सब गया। धन की शुद्धि दान से और जीवन की शुद्धि संयम से। धन की भी शुद्धि करना, जीवन की भी शुद्धि करना। भैया महायज्ञ नायक जी सुन रहे क्या? देखो भैया, विदेश में शांति तो मिल जाएगी, सुख तो यही मिलेगा। विदेश आप चले जाओ, कोई बात नहीं, जीने के लिए विदेश चले जाओ, लेकिन मरने के लिए स्वदेश ज़रूर आ जाना। क्योंकि वहाँ भगवान तो मिल सकते हैं, नमोकार सुनाने वाले गुरु तो यहीं भारत में ही मिलेंगे। इसलिए अपने जीवन को संयम से बाँध के रखना ये आपका सौभाग्य है। इस पंचम काल में जन्म लेने के बावजूद तीर्थंकर की देशना सुनने मिल रही, ये सौभाग्य है। अच्छा काम करने के बाद पीठ थपथपाते ना तो अपनी अपनी पीठ थपथपा लेना। चलो भैया, हमने एक अच्छा काम किया है, हमने पंच कल्याणक महोत्सव में जिनेंद्र भगवान की देशना का श्रवण किया। अब उतारा कितना है ये सबके अपने अपने ऊपर है। स्कूल में टीचर सारे छात्रों को एक सा ज्ञान देती है, कौन कितना ले पाता है वो उसके ऊपर है। और एक बात ध्यान रखना, संयम की महिमा इतनी विशाल होती है कि जीवन में, इसी जीवन में आपको इस जीवन की रक्षा होती हुई दिखती है। जितने लोगों का होटल वोटल का त्याग है, भैया पुण्य आत्मा नहीं, बहुत पुण्य आत्मा है, वो पता नहीं कितने बड़े बड़े पापों से बच रहे हैं। सत्य मानना भैया, आपको लग रहा है चिन्मय भाई होटल जाते क्या, त्याग कर सकते क्या? कठिन है। हाँ, कुछ दिन तो कर सकते हो, हर दिन तो होटल नहीं जाते, हर दिन तो होटल का नहीं खाते। महीने में पांच दिन, दस दिन, दो दिन, छह दिन, बीस दिन, जितने दिन आप जो त्याग कर सकते हो उतने दिन कर लो। छोटे छोटे नियम संयम ही एक दिन बड़े होंगे। छोटे छोटे आप देखना, जब अगली पर्याय मिलेगी या इसी पर्याय में कोई लाभ मिले और कोई अवधि ज्ञानी मुनिराज से पूछो लाभ क्यों हुआ है, बोले तुमने उस दिन दही का त्याग किया था, आज इस वस्तु का लाभ हुआ है। क्योंकि हर क्रिया की एक प्रतिक्रिया होती है, ऐसे ही हर त्याग का एक पुण्य का, पुण्य की प्रतिक्रिया होती है, वह आपके ही पास जाएगी। इसलिए अपने जीवन में संयम को धारण करके रखना, ये भगवान का गर्भ कल्याणक ऐसा मत देखना हो गया बस गर्भ कल्याणक, वो तो अभी धीरे से चुटकी बजाते मोक्ष कल्याणक का दिन आ जाएगा। लेकिन एक कल्याणक भगवान का कैसे मनाया गया, उनको एक गर्भ कल्याणक की प्राप्ति कैसे हुई है, ये संयम उसकी नींव है। और जिसके पास संयम है उसकी विशुद्धि अनंत गुनी जारी है। जीवन में संयम है, विशुद्धि अनंत गुनी ज्यादा है। और अगर संयम गया, विशुद्धि गई, और विशुद्धि गया तो सब कुछ गया। और एक बात और बोलना चाहता हूं, संयम की रक्षा, जीवन की रक्षा आपके और आपके द्वारा किसी की हो रही है तो भोजन और वस्त्र दोनों पर ध्यान रखना। किस किस पर? भोजन और मोटा खाना और मोटा पहनना।
समझाऊं कि रहने दूँ? मोटा खाना, मोटा पहनना, ये ज्वार, बाजरा भारतीय धान्य है। ये भारतीय धान्य है, ये मोटे धान्य है, इनको खाना चाहिए और कपड़े भी मोटे पहनना चाहिए। ये जो आप पहने ना, भारतीय पोशाक थोड़ा है। कंफर्टेबल है जो आप बैठे हो अभी, गर्मी लग रही है, और जो धोती पहने हैं वो वो पैर आगे पीछे फैला के कैसे भी रख लेते हैं। हाँ इसमें तुम पद्मासन लगा लोगे जीन्स में, एक आवाज़ आएगी धीरे से और फिर उठ के जाओगे। और देखो अंजलि भी तुम्हारी लुंगी क्या बढ़िया, जब चाहो हाफ़ पैंट, जब चाहो फुल पैंट। संयम के लिए वस्त्रों को भी विचारण में रखें। माँ, अपने बच्चों को ऐसे कपड़े मत पहनाना जिनसे उनके मन में विकार आए और उनके निमित्त से किसी और के मन में विकार आए। ये मत सोचना कि बच्चे हैं क्या होगा, नहीं नहीं, आज ही सीखना है और आज ही सिखाना है, कल का इंतजार मत करना। वो दिन याद करो जब माताएँ पल्ले के साथ होती थी, और अब यहाँ देखो देखो कितने लोग पल्ला लिए, देखो अब लेना चालू कर रहे हैं। इतना बोलने के बाद भी कुछ लोग तो बैठे सुन ही रहे हैं, लिए नहीं है। ले लो माँ पल्ला ले लो, पल्ला सिर में पल्ला ले लो। साड़ी में एक लंबा सा हिस्सा होता है ना, आखिरी में कपड़ा बचता है जो, वो सिर ढांकने के लिए मिलता है, पता आप लोगों को नहीं पता? अभी भी नहीं लिया, अभी भी देख ही रही हैं। देखो बोले अब तो महाराज जी वो बन ही नहीं रहा, ऊपर ही नहीं आ रहा है। हाँ ले लो ले लो दादी, आप भी ले लो दादी। देखो सुन रहे हैं, देख रहे हैं, ले नहीं रहे। अब बताओ अंजुल भैया कितने ढीठ हो गए हैं। अब आप सोचो कि कैसे जाएँगे संस्कार आगे तक। मुझे तो आने वाला कल बड़ा विकराल लग रहा है। सासें जो हैं वो सूट में हैं, बहुएँ जो हैं वो जीन्स में हैं। अब उनकी बहुएँ ओम शांति, और उस पर अपने ऊपर हंस भी रहे हैं। अब विचार करना क्या स्थिति होने वाली है। बोले महाराज जी आप बहुत आउटडेटेड हो। आउटडेटेड नहीं है, ये जिन शासन के संस्कार हैं। हमें नहीं लगता कि आरिका माता जब आती हैं या त्यागी व्रति जब आते हैं तो संस्कार दे के नहीं जाते जाते हैं, संस्कार दे के जाते हैं, संयम दे के जाते हैं। लेना ना लेना आपके ऊपर है। मोटा खाना और मोटा पहनना, इस पर विचार करना शेष अपन आगे देखेंगे, क्योंकि जीवन आपका आपके हाथ में। देखो, मैं तो बता के चले जाऊँगा, अब जो आपको लगे जम रुचई तम कुछ जाहो, जैसा लगे सो आप वैसा करना। अब अपनी विशुद्धि जारी रखना हो तो जीवन में संयम को धारण करना। शेष आगे देखेंगे भगवान महावीर स्वामी की, आचार्य भगवान गुरुवर विशुद्ध सागर जी महाराज की।